Hello guys, Chinese Super League का आज का match Changchun Yitai versus Shanghai Shenhua के बीच में होने वाला है। तो चलिए इस मैच का न्यूज़ देखते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होना। क्यों इंपॉर्टेंट है? कंफर्म लाइनअप्स और फाइनल टीम्स टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आएगा सब कुछ टेलीग्राम चैनल पे ही आपको अपडेट कर दूंगा। और जो भी मैचेस मैं खेलता हूँ मैक्सिमम मैचेस की टीम्स टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर देता हूँ। तो टेलीग्राम चैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बेनिफिशियल है। ज्वाइन कैसे करना है, जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। After line up final team Telegram channel पे मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स आएगा टेलीग्राम चैनल पे ही आएगा। तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। तो फिर से एक बार आपको नोटिफाई कर देता हूँ, टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि after line up final team Telegram channel पे ही मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स आएगा टेलीग्राम चैनल पे आएगा। तो टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कैसे करना है, सिंपली जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। After line up final team Telegram channel पे ही मिलेगा। अगर लिंक नहीं काम किया तो क्या करोगे, आप डायरेक्टली टेलीग्राम पे आके सर्च कर सकते हो एट द रेट देके SARIFMAX, आपको टेलीग्राम के चैनल दिख जाएगा SARIFMAX prediction. सब्सक्राइबर जरूर से चेक करते हुए ज्वाइन करना, क्योंकि अगर आप सर्च करते हुए ज्वाइन करोगे तो बहुत सारे फेक चैनल भी आपके सामने आ सकते हैं। तो जरूर से चेक करते हुए ज्वाइन करना। और जो सबसे सही तरीका है और इजी तरीका है, जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, वहाँ पे लिंक मिलेगा, उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। आफ्टर लाइन अप जो भी फाइनल टीम होगा आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स आएगा टेलीग्राम चैनल पे आएगा। तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। तो चलिए न्यूज़ देखते हैं। सो स्टार्ट करते हैं दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म और हेड टू हेड रिकॉर्ड से। चैंगचुन इटाई लास्ट फाइव मैचेस में थ्री मैच में ड्रॉ किया है, एक मैच में जीत हासिल की और एक मैच में लॉस फेस किए हैं। Shanghai Shenhua last five matches में टू मैचेस जीते हैं, टू मैचेस ड्रॉ किया है और एक मैच हारे हैं। तो दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म्स बिल्कुल same to same type of चल रही है, सिर्फ एक मैच ज़्यादा जीते हैं शंघाई शेनहुआ ने। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो शंघाई शेनहुआ एक मैच जीते हैं, चांगचुन इटाई ने एक मैच जीते हैं लास्ट फाइव मैचेस में, और थ्री मैच जो रिसेंटली हुआ है वहाँ पे ड्रॉ हुआ है और रिसेंटली जो मैच हुआ था वो 2018 पे हुआ था। सो, इस मैच में देखो on the paper Shanghai Shenhua favourite है, होना भी चाहिए। अभी नंबर थ्री पे चल रही है पॉइंट्स टेबल पे, अच्छे टीम है, तो मुझे लगता है शंघाई शेनहुआ इस मैच में जीतने वाले हैं और शायद क्लीन शीट भी रख सकते हैं। और चाइनीज लीग देखो अभी एक न्यू सीजन है, ऑलरेडी तीन चार ही मैच खेले एक एक टीम। सो मैं आ, देखो उतना हाई स्कोरिंग एक्सपेक्ट नहीं करूँगा। आ, मैं इस मैच में ऑन ऑन ड्रॉ इस टाइप ऑफ एक्सपेक्ट कर सकता हूँ या ऑन नील से यहाँ पे शंघाई शेनहुआ विन कर सकते हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली फिर से मैं ऑन नील से शंघाई शेनहुआ विन का सोचूंगा इस मैच में, इवन मैच जीरो जीरो पर भी जा सकते हैं।
सो, मेरी अकॉर्डिंग ये आ, हो हो सकते हैं, मेरी मतलब मैं जो एक्सपेक्ट करूँ इस मैच में one nil Shanghai Shenhua win. तो चलिए बात कर लेते हैं दोनों टीमों के पॉसिबल लाइनअप्स विथ पोजीशन, सारे प्लेयर्स के स्टैट्स बताऊंगा, कौन सा प्लेयर क्या करते हैं और जो मैं टीम क्रिएट करके रखा हूँ उसका प्रीव्यू भी करूंगा। तो चलिए देखते हैं possible lineups. So possible lineups so start करते हैं पॉसिबल लाइनअप्स शंघाई शेनहुआ से। गोलकीपर्स में चेंग जेंग खेलते हुए दिखेगा, डिफेंस में जीशी, जोनचिच, फेंग और जबा वेन खेलते हुए दिख जाएगा। चारों ही डिफेंडर्स इस मैच में इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि मेरी अकॉर्डिंग ऑल नील या जीरो जीरो स्कोर शीट इस मैच में हो सकते हैं। उतना हाई स्कोरिंग मैं प्रेडिक्ट नहीं कर रहा हूँ तो डिफेंडर ज़्यादा लेके मैं जाऊँगा। तो चारों ही डिफेंडर्स को आप पिक कर सकते हो, लेकिन दूसरे वाला जो टीम है चैंगचुंग इटाई, उस टीम के पास क्वालिटी डिफेंडर्स है, जैसे टैकलिंग इंटरसेप्शन के तौर पे आपको अच्छा पॉइंट दे सकते हैं, साथ में हेडर में भी स्ट्रॉन्ग है, तो उस डिफेंडिंग सेक्शन से भी आपको प्लेयर लेना है। तो इस डिफेंडिंग सेक्शन से अगर आपको प्लेयर चेंज करना है तो आप जीसी को ड्रॉप कर सकते हो। मिडफील्डर्स की बात करूँ तो जिनली फेंग, जी वू और जाओ आपको खेलते हुए दिख जाएगा। और मैं हर एक वीडियो में बोलता हूँ कोरियन लीग और चाइनीज़ लीग फुटबॉल का जो लीग होते हैं यहाँ पे किसी भी प्लेयर को कभी भी सब्स्टिट्यूट किया जा सकती है। इस वजह से जो प्लेयर सब्स्टिट्यूट होते हैं अर्ली उन सारे प्लेयर्स को आप डेफिनेटली अवॉइड करना क्योंकि कभी भी आ, वो आउट हो सकते हैं। सो जिनली पेंग और जहाओ को मैं ओनली ग्राउंड लीग में सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग में मत लेना, जल्दी सब्स्टिट्यूट ये होते हैं। जी यू इस टीम का फ्री किक टेकर है, तो एक मास्टर पिक है, रिसेंट फॉर्म ज़बरदस्त चल रही है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है शंघाई के तरफ से। अटैकिंग थर्ड की बात करूँ तो लास्ट मैच में देखो मोरेनो नहीं स्टार्ट किया था, एज ए सब्स्टिट्यूट आए थे, इस टीम का टॉप स्कोरर है और ये पेनाल्टी लेते हैं। अगर मोरेनो स्टार्ट नहीं करेगा तो इनके प्लेस पे एक प्लेयर है हॉस बॉस टाइप ऑफ नेम है उनका, मैं आपको जब टीम दिखाऊंगा तो मैं बता दूंगा, वो अगर स्टार्ट करते तो वो पेनाल्टी लेगा, ये चीज़ ध्यान में रखना। साथ में सीनू किम है और एड्रियान मिरोनोचोस्की है। देखो एड्रियान मिरोनोचोस्की आपको कॉर्नर लेते हुए दिख जाएगा, तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकती है इस मैच में। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ तो एड्रियान मिरोनोचोस्की, यहाँ पे गिवनी मोरेनो, जी वू और ये चार डिफेंडर्स, तो ये सात प्लेयर्स मैं पहले सजेस्ट करूँगा। लेकिन एक प्लेयर से जो आपको गेम चेंज कर सकते हैं वो है सीन उ किम, जिनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, अच्छे पोजीशन पे खेलते तो गोल कर सकते हैं, एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन हो सकते हैं। तो टोटल मैं एट प्लेयर्स के ऑप्शन दिया हूँ, इनमें से एटलीस्ट छः सात आपको लेना है। तो चलिए बात कर लेते हैं दूसरी टीम की, लेते हैं चेंगचुन इटाई टीम की। तो गोलकीपर्स में जियोटिंग शी खेलते हुए दिख जाएगा और लास्ट मैच में फिनोमिनल परफॉर्मेंस किए थे, ज़बरदस्त गोलकीपर है, ज़बरदस्त सेव्स करते हैं। इसी वजह से मैं उतना खास गोल स्कोरिंग प्रेडिक्ट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि शंघाई तो फेवरेट है, लेकिन दूसरी तरफ चेंगचुन इटाई की गोलकीपर ज़बरदस्त है। तो जियोटिन सी ज़बरदस्त प्लेयर है, गोलकीपिंग लाजवाब करते हैं, तो इस वजह से ही मुझे लो स्कोरिंग प्रेडिक्ट हो रहे हैं। अगर कोई अलग गोलकीपर होता तो मैं डेफिनेटली टू नील थ्री नील इस type of score sheet predict करता।
सो जियोटिंगशी एक मास्ट have pick है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ग्रैंड लीग में इनको कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पे यूज़ कर सकते हो। डिफेंडर्स में जे जियांग है, जे सान है, यहाँ पे जीरो ओकोड़े है, पेंग वांग और जियाकिंग हुई। तो इस डिफेंस में क्वालिटी है, मैं ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ। इस डिफेंस में ऑलमोस्ट आपको दो तीन प्लेयर लेना है, ज़बरदस्त डिफेंडिंग क्वालिटी है, टैकलिंग इंटरसेप्शन खास कर लेते हैं, हेडर में स्ट्रॉन्ग है, क्रॉसेस बहुत अच्छा डालते हैं। तो पहला मेरा चॉइस होगा जोरेस ओकोड़े, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इस टीम का कैप्टन जिया सान का भी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा इंप्रूव हुआ है, इवन पेंग वांग और हुई भी बहुत अच्छा कर रही है। तो ये चार डिफेंडर्स बहुत अच्छे हैं, आप डेफिनेटली प्लेयर ले सकते हो। अगर आपको लगता है बोथ साइड स्कोर होगा तो इस टीम से ज़्यादा डिफेंडर्स आप पिक कर सकते हो, ठीक है। आ, उसके बाद मिडफील्डर्स की बात करूँ तो एरिक आपको दिख जाएगा। शेरगिनो इस टीम का फ्री किक कॉर्नर टेकर है, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। जेंग यूफेंग है, लॉन्ग टान है, लॉन्ग टान रिसेंट फॉर्म अच्छा चल रही है, लेकिन गोल में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे, शॉट तो मार रहे ऑन टारगेट लेकिन गोल नहीं हो पा रहे। इस टीम का penalty taker junior Negao, junior Negao का रिसेंट फॉर्म भी थोड़ा खराब चल रही है, लेकिन पेनाल्टी लेते हैं, कभी भी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, कभी भी गोल कर सकते हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन हो गया। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ तो गोलकीपर ऑब्वियस पिक है जियो टिंगशी, डिफेंस में ओकोड़े, जेसुन, पेंग वांग और हुई सबको मैं इंपॉर्टेंट मानता हूँ। ऊपर आपको सेरगिन और नोगेओ इंपॉर्टेंट प्लेयर दिख जाएगा। तो इस टीम से भी मैं आ, सात प्लेयर्स पिक बताया हूँ, इनमें से ज़्यादातर प्लेयर्स पिक करने की कोशिश करना। तो चलिए बात कर लेते हैं मेरी टीम कॉम्बिनेशन। सो अब बात कर लेते हैं मेरी टीम कॉम्बिनेशन। गोलकीपर से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो एक लाइक जरूर से कर लेना, लाइक से मोटिवेशन मिलते हैं। और चैनल को जो भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो रेड बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लो और पास वाला बेल आइकन जरूर से प्रेस करके रखना। ऐसे ही मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा प्लेयर्स के बारे में वीडियोस पे, और पास वाला बेल आइकन प्रेस करोगे तो जब भी मैं वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना, क्योंकि ये जो टीम है इस टीम में डेफिनेटली कुछ ना कुछ चेंजेस होगा। जो भी चेंजेस होगा, जो भी अपडेट आएगा आपको after line up Telegram channel पे अपडेट कर दूंगा। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। After line up final team Telegram channel पे ही आपको मिलने वाले हैं, तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। गोलकीपर्स में मैं जियो टीम को ही पिक किया हूँ, डिफेंडर्स फाइव लिया हूँ, एस जी ओकोडो दोनों को मैं पिक किया हूँ। उसका रीज़न है इनका परफॉर्मेंस लाजवाब चल रही है, डिफेंडिंग एबिलिटी बहुत अच्छा है। मैं जियो टिंग लिया हूँ, जे वन लिया हूँ, जोनचिच लिया हूँ, तो ये पांच डिफेंडर्स मैं पिक किया हूँ। उसके बाद मिडफील्डर्स में मैं तीन प्लेयर लिया हूँ, मिरोनोचेस्की, शेरगिनो, डब्ल्यू सी, तीनों ही ज़बरदस्त प्लेयर है, छोड़ना मत ये तीन प्लेयर्स को। स्ट्राइकर की बात करूँ तो मोरेनो और नेगारो को मैं पिक किया हूँ। दोनों प्लेयर अच्छे हैं, दोनों ही पेनाल्टी लेते इस टीम के तरफ से, बोथ टीम के तरफ से, लेकिन ग्रैंड लीग में शीनू बहुत अच्छा काम कर सकते हैं, तो डेफिनेटली उनको ट्राई कर लेना। और जो प्लेयर्स मैं बता रहा था, मोरेनो अगर नहीं खेलेगा तो इनके प्लेस पे बैशहोग जो खेलने वाले हैं, तो इनको आप ट्राई कर सकते हो। अगर ये खेलेगा तो मास्ट have pick, यही पेनाल्टी लेने वाले हैं तब, ठीक है। सो ये मेरा अभी तक का टीम है।
इस टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन दूँ तो जेराट मोरेनो अगर खेलेगा स्टार्ट करने वाले तो must have captain. Vice captain की बात करूँ तो सबसे बढ़िया वाइस कैप्टनसी का चॉइस डब्ल्यू जी। रिक्स लेना है शार्गिनो के ऊपर ले सकते हो। डिफेंडर्स में देखना है तो बहुत सारे ऑप्शन है, अपने हिसाब से देख लेना। लेकिन मेरा जो कैप्टन है जेराट मोरेनो, मेरा जो वाइस कैप्टन है डब्ल्यू सी। तो ये मेरा अभी तक का टीम है। इस टीम में अगर कोई भी चेंजेस होते, कुछ भी अपडेट आते हैं, आपको after line up Telegram channel पे अपडेट कर दूंगा। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। आई होप आपको वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो फ्रेंड्स का शेयर करो। थैंक यू, धन्यवाद वीडियो का अंत तक देखने के लिए। एक लाइक जरूर से कर लेना। Thank you.